स्वागत है बच्चों आपका अपने Giri Tutorials के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टैंडर्ड सेकंड ENGLISH3.5 language study। और इस बार हम language study में किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे एक्शन वर्ड के बारे में। एक्शन वर्ड, अब एक्शन वर्ड क्या होते हैं, देखो यहाँ पर आपको एक्शन वर्ड का जो डेफिनेशन है वो क्या दिया गया है, word that express an action are called action words, यानी कि ऐसे वर्ड्स जो एक्शन को दिखा रहे हो, जिससे हमें पता चल रहा हो कि वहाँ पर कुछ एक्शन हो रहा है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एक्शन वर्ड्स बोलते हैं। अब यहाँ बोला गया है देखो लेट्स प्ले। लेट्स प्ले में यहाँ पर आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर क्या बोला गया है, फ्लाई। फ्लाई का मतलब क्या होता है, उड़ना। Hop, run, jump, sit, clap, swim, draw, dance, cry, write, laugh, sing, throw, walk. तो यहाँ पर आपको जितने भी वर्ड्स दिए गए, क्लैप हो गया यानी कि क्लैपिंग करना, हम क्लैपिंग करते हैं। नेक्स्ट स्विम यानी कि तैरना, ड्रॉ यानी कि ड्राइंग करना, देन नेक्स्ट डांस, डांस हो गया, क्राई यानी कि रोना, अगर किसी को कुछ हो गया या कुछ भी हो गया तो वो लोग रोते हैं, तो रोना भी क्या होता है, एक्शन होता है। नेक्स्ट राइट यानी कि लिखना, जैसे कि मैं यहाँ पर राइट लिख रही हूँ, मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, तो ये भी क्या हो गया, एक्शन वर्ड हो गया। लाफ यानी कि हंसना, ये भी एक्शन वर्ड होता है। सिंग यानी कि गाना, थ्रो यानी कि फेंकना, अगर हम कोई भी चीज़ को हमें थ्रो करना है, फेंकना है, तो हमें एक्शन करना पड़ता है। हम क्या करते हैं, हाथ को ऐसे लेते हैं देन ऐसे थ्रो करते हैं, तो ये क्या होता है, एक एक्शन होता है। दैट्स वाई जो आपका थ्रो होता है वो आपके आते हैं एक्शन वर्ड में। नेक्स्ट वॉक, वॉक यानी कि क्या, चलना, चलना भी आपके किस में आता है, एक्शन वर्ड में आते हैं। तो ये कुछ थे, जो वर्ड्स यहाँ पर दिए गए थे वो किसके थे, आपके एक्शन वर्ड्स के थे। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोला गया, look at the chart, read the words, now read any of this word on a sheet of a paper. देखो सबसे पहले आपको क्या बोला गया, इस चार्ट को देखो और जो वर्ड्स है उन्हें रीड करो। तो इसे हम रीड करते हैं। सबसे पहले क्या है, fly, H O P hop, R U N run, J U M P jump, S I T sit, C L A P clap, S W I M swim, D R A W draw, D A N C E dance, C R Y cry, W R I T E write, L A U G H laugh, S I N G sing, T H R O W throw, W A L की वॉक, डब्ल्यू ए एल के वॉक। तो ये हमने अब क्या कर लिया, इसे रीड कर लिया। अब नेक्स्ट हमें क्या बोला है, नेक्स्ट बोला गया now write any of this words, now write any of this words on a sheet of a paper. अब आपको क्या करना है, एक पेपर की चीट बनानी है। सपोज जो पेपर है उसको आप यहाँ पे या ऐसे कट कर लो। कट करने के बाद आपने पेपर का चीट बना लिया। देन आपको क्या करना है, कोई भी एक जो नाम है यहाँ पर लिख दो। सपोज आपने यहाँ पे चीट ऑफ पेपर में सिंग लिख दिया, और ऐसे ही करके आपको जो बहुत सारे जो वर्ड्स दिए गए उनका चीट बनाना और एक बॉल में रख देना है। नेक्स्ट क्या करना है, now each of you pick up a cheat, read the word on it and perform the action. अब जैसे आपने क्या किया, सपोज यहाँ पर ये हमारा बॉल है जिस पे हमने क्या किया है, उस चीट जो है पेपर के चीट उन्हें ऐसे फोल्ड करके रखा हुआ है। अब क्या होगा, कोई आएगा उसमें से एक चीट निकालेगा और सपोज आपके चीट में सिंग आ गया तो आपको क्या करना रहेगा, सिंग करके दिखाना रहेगा। जो भी एक्शन आपके चीट में आएगा आपको क्या करना है, उसे सिंग करना है, सिंग करके परफॉर्म करना है। और ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, उन्हें आप उसे परफॉर्म करोगे और ऐसे करके आप एक गेम भी खेल सकते हो। नेक्स्ट क्या बोला गया, your friends will look at the action and guess the word. और आपको वो आपको सिर्फ एक्शन करके दिखाना है, आपको आपके फ्रेंड्स को बोल के नहीं बताना है कि आप क्या एक्शन कर रहे हो। आपके दोस्तों को क्या करना है, उन वर्ड्स को गेस करना है। तो अगर आपने अच्छे से एक्शन करोगे तो आपके दोस्त वो जो एक्शन है उन्हें गेस करेंगे एंड then next वो कौन से वर्ड्स है उन्हें लिख देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक्शन वर्ड्स के जो डेफिनेशन है वो बोले गए, जो कि क्या है, words that express an action are called action words. यानी कि ऐसे वर्ड्स जो एक्शन को एक्सप्रेस कर रहे हो, जिससे हमें पता चल रहा हो कि वहाँ पे क्या हो रहा है, कुछ एक्शन हो रहा है, कोई चीज़ हो रही है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एक्शन वर्ड बोलते हैं। नेक्स्ट आपको बोला गया circle the action word in each row, यानी कि हर एक रो में से जो एक्शन वर्ड है उन्हें क्या करो, यहाँ पर सर्कल करो। जैसे कि बैग, क्या बैग एक एक्शन वर्ड है? नहीं है। नेक्स्ट है हैप्पी। हैप्पी का मतलब क्या होता है, खुश होना। तो हैप्पी आपका एक्शन वर्ड में नहीं आएगा, वो आपके एडजेक्टिव में आता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है वॉक। वॉक हमने स्टार्टिंग में भी देखा था, तो वॉक हमारा क्या होता है, एक एक्शन वर्ड है, तो वॉक को हम क्या करेंगे यहाँ पर सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे cup sing bread. Cup sing bread में हमारा क्या क्या एक्शन आएगा, सिंग, गाना गाना क्या होता है, एक्शन होता है। बाउंस, ग्लास, लुक। बाउंस करना, ग्लास एंड लुक, इनमें से एक्शन क्या आ जाएगा आपका, बाउंस आ जाएगा। नेक्स्ट है draw pin black. Draw pin black में आएगा आपका draw, jump, circle, balloon. Jump यानी कि कूदना, कूदने को भी हम क्या बोलेंगे, एक्शन वर्ड बोलते हैं, वो आ जाएगा। यहाँ पर आएगा एंट, ड्रिंक, कैच। अब ड्रिंक, कैच, इन दोनों में से एक्शन वर्ड क्या आ जाएगा आपका, कैच जो है यहाँ पर एक्शन वर्ड में आ जाएगा। तो ये जो है आपके रो में जो एक्शन वर्ड दिए गए हुए थे वो ड्रिंक, अगर आप किसी चीज़ को पी ड्रिंक कर रहे हो तो वो भी आपके एक्शन में आ जाएगा। ऐसे करके जो एक्शन वर्ड है यहाँ पर आपको सर्कल करने बोला गया था। अब नेक्स्ट आपको क्या बोला गया है, using the circle word above write a sentence for each and write them your in your notebook. अब यहाँ पर कुछ जो वर्ड्स है वो हमने यहाँ पर सर्कल कर दिए, जो बचे हुए आप कर सकते हो। बट नेक्स्ट आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पर आपने जिस वर्ड को सर्कल किया है उसके बारे में आपको एक एक सेंटेंस, जो इजी सेंटेंसेस होते हैं वो यहाँ पर लिखने। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, जैसे वॉक, वॉक का अगर कोई सेंटेंस होता है तो आप उसे क्या करोगे, वॉक वर्ड से जो सेंटेंस बनता है उसका आप एक सेंटेंस फॉर्मेशन करोगे और उसे आप क्या करोगे, आपके नोटबुक में लिख लोगे। नेक्स्ट आपके जो सिंग, सिंग का जो भी बनेगा आपका वर्ड वो आप यहाँ पर करोगे एंड देन आपके नोटबुक में लिख दोगे। तो फिर इस लेसन में हमने क्या देखा, इस लेसन में हमने देखा लैंग्वेज language study, जहाँ पर हमने किसके बारे में पढ़ा, यहाँ पर हमने पढ़ा एक्शन वर्ड्स के बारे में, जो कि क्या होते हैं, ऐसे वर्ड्स जो एक्शन को एक्सप्रेस करते हैं, जिनकी मदद से हमें क्या पता चलता है वहाँ पर एक्शन हो रहा है या नहीं। तो ये लेसन जो था आपके ग्रामर के बेस पे था, यानी कि एक्शन, जहाँ पर हमने बहुत सारे एक्शन वर्ड्स भी देखे एंड उन्हें रीड भी किए। आई होप आपको ये वीडियो समझी होगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.